तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का हमारे चैनल shiv katha upay पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? हम आशा करते हैं मित्रों आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आप सभी जानते हैं बुधवार दिन, बुधवार 23 अगस्त को सावन माह की अंतिम सप्तमी तिथि है। इसके बाद पूरे एक साल के बाद आपको सावन का माह प्राप्त होगा। आप सभी जानते हैं कि सावन का पवित्र माह देवादिदेव महादेव को समर्पित होता है। इस माह में यदि हम महादेव को प्रसन्न कर लेते हैं तो महादेव हमारे जीवन की सभी कामनाओं को पूर्ण कर देते हैं और हमारे घर में किसी भी प्रकार का कभी कोई दोष नहीं होता है। यदि आपको धन की प्राप्ति करनी है, आपके नए कार्य में आपको महादेव की सहायता चाहिए है, आप अपने कार्य को सफल बनाना चाहते हैं या कोई आपकी मनोकामना है, गुप्त मनोकामना है जिसे आप पूर्ण करना चाहते हैं, तो पूजनीय पंडित जी का श्री शिव महापुराण कथा में बताया गया यह उपाय अवश्य ही करिएगा। महादेव की कृपा से जीवन के सभी कार्य बनने लगेंगे और आपकी कामना पूर्ण होगी। तो चलिए जानते हैं किस प्रकार से आपको इस एक उपाय को करना है और महादेव आपकी सभी कामनाओं को पूर्ण कर देंगे। इस उपाय के लिए आपको पांच दीपकों की आवश्यकता होगी। सबसे पहले तो यह दीपक, यह उपाय आपको शाम के समय प्रदोष काल में करना है। पांच दीपक आप चाहें तो मित्रों आटे के तैयार कर सकते हैं या मिट्टी के दीपक आप ले सकते हैं। सभी दीपकों में लंबी बाती लगानी है और शुद्ध देसी घी के दीपक तैयार करने हैं। अब यह पांच अलग-अलग स्थान पर भी जला सकते हैं और पांच अलग-अलग स्थान पर नहीं जा पा रहे हैं तो घर के मुख्य द्वार को साफ कर, स्वच्छ कर, गंगा जल से पवित्र कर घर के मुख्य द्वार पर पांचों दीपकों को रख महादेव का स्मरण कर, माता पार्वती का स्मरण कर, माता लक्ष्मी का स्मरण कर प्रज्वलित कर दें, यानी कि जला दें। आपकी कामना महादेव सावन के समापन से पूर्व ही पूर्ण करेंगे। धन्यवाद दर्शकों, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।